नमस्कार दोस्तों, International Relation Show में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, आपको यहाँ कम समय में जियोपॉलिटिक्स, डिफेंस और इकोनॉमी से रिलेटेड खबरें मिलती है, इसलिए हमें सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आइए बिना किसी और देरी के सीधा मुद्दे पे आते हैं। रसिया में हुए राष्ट्रपति चुनाव के नतीजे आ गए हैं, जिनमें व्लादिमीर पुतिन ने बम्पर जीत हासिल किया और इसी के साथ अब अगले छः सालों तक फिर से पुतिन रसिया के प्रेसिडेंट की पद को संभालेंगे। और अब इसी इशू को लेकर पूरी दुनिया दो हिस्सों में बट चुकी है। एक तो वो जो पुतिन को जीत की बधाई दे रहे हैं, जिनमें इंडिया और चाइना जैसे देश शामिल हैं। वहीं दूसरा गुट जे को धरे से नकार रहा है, जिसमें अमेरिका और यूके जैसे देश आते हैं। दरअसल इनका कहना है कि इस चुनाव में पुतिन ने अपने शक्ति का जोर दिखाकर चुनाव जीता है और यही वजह है कि इन देशों ने पुतिन को बधाई संदेश तक नहीं भेजा। तो उधर पुतिन ने भी अपने पहले भाषण में पश्चिमी देशों को चेताया है और कहा है कि अगर नेटो और रसिया का आमना सामना हुआ तो ये दुनिया वर्ल्ड वार थ्री के लिए तैयार रहे। हालांकि इस पर आपका क्या मानना है, कमेंट में ज़रूर बताएं।